सिला जीत हिमाले और हिंदु कुस परवत माला से प्राप्त किया जाने वाला एक प्राकिरती खनिक पडार्थ है यह पदाद चिपचिपा और टाइट होता है जो पौधो वो उसके हिस्सों के हजारों सालों तक डीकंपोजीशन होने के कारण प्राप्त होता है आयर्वेट में सिला जीत को सक्ति वर्धक माना गया है जिससे संपुल सेहत का विकास होता है पुर्षों की अंदूर्णी ताकत और यौन स्वास्त के लिए सिला जीत रामबार इलाज माना गया है सुद्ध सिलाजीत का सेवन करना पूर्षों के साथ साथ महिलाओं को भी आति उत्तम फायदेमंद पहुचाता है आईए जानते हैं कि सिलाजीत के सेवन से कौन-कौन से फायदे प्रप्राप्त होते हैं लेकिन उससे पहले अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी वेल आइकान की गैटिक को दबा लिजिए तथा वीडियो को लाइक करना नव लेए दोस्तों अचारे चरक कहते हैं कि इस धरापर ऐसा कोई रोग नहीं है जिसे सिलाजीत जीत न सके लेकिन हम आज कल देखते हैं कि इस महान दवाई को केवाल पौरुस सक्ति बढ़ाने में ही उप्योग किया जाता है इसमें कोई संदे नहीं कि यहाँ एक पौरुस सक्ति बढ़ान आउसधी भी है लेकिन यहाँ अंड्य रोगों की भी महान आउसधी है सिलाजीत के सेबन से दिल्चस्प फाइदे मिलते हैं पौरुसों के लिए टेस्टो इस्टिरोन हार्वोन काफी जरूरी होता है यहाँ पौरुसों के यौन स्वास्त को सुधारने में काफी सहायक होता है टेस्टो इस्टिरोन के कमी के कारण पुर्सों में बालों का जड़ना, मसल्स कम जोड़ोना, बॉडी फाइट बढ़ना वो ठकान जैसे समस्याएं हो सकती हैं PubMed.gov पर प्रकासित एक क्लिनिकल इस्टिरी में सामिल 45-50 साल के उम्र के पुर्सों में सुद्ध सिलाजीत का रोजाना, दो बार 250 मिलिग्राम सेवन करने पर टेस्टो इस्टिरान हार्मोंस में बढ़ोत्री देखीगे सिलाजीत का इस तरह सेवन करके मर्दों की ताका को बढ़ाई जा सकती है एनीमिया की समस्या सरीर में खून की कमी को एनीमिया की समस्या कहा जाता है मैलाओं में आयर्यन की कमी से होने वाली एनीमिया की समस्या जादे देखी जाती है हाला कि यह समस्या पूर्सों में भी हो सकती है सिलाजीत का सेवन करने से सरीर में रक्त बनने की प्रिक्रिया को मदद मिलती है और एनरजी आती है क्योंकि इसमें हुमिक एसीड और आईरन आधिक मात्रा में पाया जाता है सिलाजीत का सेवन पेशाब संबंदे समस्याओं से भी राहात प्रदान करता है यह गुर्दो वगुत्रासर को स्वश्ट रखने में मदद करता है इसके सेवन से पेशाब में जलंग और पत्री जैसी समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है इससे कीडनी की कार्य छमता बढ़ती है अगर आपके जोडों में दर्द राता है तो सिलाजीत का इस्तवाल आपके लिए फायदेवन्द सावित हो सकता है इसमें एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफ्लामेटरी गुर्द पाये जाते हैं जो शरीर में टीस्यू की सूजन को कम करके जोडों के असहनी दर्द को राहत दिलाने में मदद करता है इसके साथ ही इसके इस्तवाल से बढ़ती उम्र के लक्षणों वो कोशिकाओं के छती गरस्त होने की प्रिक्रिया को भी कम किया जा सकता है यानि कि आप ज्यादे समय तक जवान रह सकते हैं सिलाजित का इस्तवाल हमारे दिमाग के लिए भी लाबदायक होता है यह हमारी यादास चक्ति को भी मजबूत करता है इसमें मौजूद फूल्विक एसिड दिमाग में ताव प्रोटीन के आसमान वा आसंतुरित उत्पादम को रोगता है जिससे दिमाग की अलजाइमर जैसी समस्या से भी राहत पाई जा सकती है दोस्तो सिलाजीत की आपको दोबूद गुनगुने दूद में डालकर रात्री में सोते समय लेना चाहिए दोबूद यानि की सुद लिक्विड सिलाजीत का परियोग आपके स्वास्त के लिए ज़्यादे हितकर होता है या दिब्य आउशदी होती है और पतंजली की आउशदी होती है इसका इस्तमाल आपके सेहत के लिए फायदेबंद होता है क्योंकि आप लिक्विड रूप में पाई जाती है तो दोस्तो आज का वीडियो आपको अवस्य ही अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तर तक के लिए नमस्कार जैहिंद बंदे मात्रा